नमश्कार मैं शिर्पा स्टीट मेल टीम आपका स्वागत है बट्टू रोडसीत पंजाबी सबा हस्टार में हड़ी रोग विशेशक डॉक्टर अमीत नारंग ने आज जोईनिंगी डोक्टर अमित नारंग की जोइनिंग पर पंजाबी सभा की एड होक अकमेटी ने उनका मुँ मिठा करवागा स्वागत किया पंजाबी सभा हस्तार में आज डायलसिस सेवा भी शुरू हो गई डायलसिस के अंदर का शुबारम शीव पूरी की परदाम वीम सैन आनंद ने किया वहीं हस्तार में आज चू के पार्ट टू का उद्गाटन वीजन निर्मोही ने किया नमस्कार मैं डोक्टर अमित नारंग और्थोपडिक सर्जन नहीं दिली से आज मैंने पंजाबी सभा हॉस्पिटल जोइन किया है पंजाबी सभा हॉस्पिटल जोइन करके मुझे कापी अच्छा लग रहा है फैसिलिटी कापी अच्छी है पेशिंट्स के बले के लिए पंजाबी सभा ट्रस हॉस्पिटल अब मैं अपने शहर में वाफिस आया हूँ अपने लोगों की सेवा करने के लिए तो पंजाबी सभा ने मुझे एक मोका दिया है जिसे मैं पूरी तरह से इस्तमाल करना चाहूँ आज पंजाबी सभा शुटरल में एक लंबे समय के बाद आना हुआ और हमारी जो नई अड़ाप कोमेटी है उन्हों में मुझे आज मान समान दिया कि मैं आईस्यू पार टू का उद्गाटन करूं मुझे आज हॉस्पिटल में आकर बड़ी खुशी हूँ सबसे पहले तो ज इसके साथ साथ बहुत सारी सुविधाएं जो है वो को लोग करवाई जा रही है आईस्यू का एक सेकंड पार्ट इसलिए किया गया है क्योंकि करोना जो पिछले दौर में आया उसमें बहुत सारी दिख्तें आई तो लोगों को जादा से जादा सुविधा मिले पहले भी ह हमारे बाद लगवग आठ दस बैड़ का आईसीव है और अब हमने छे बैड़ का और जो है आईसीव तियार किया इसके साथ डायलेसिस का जो यूनिट आज स्थापित किया गया है और हमारे नए डॉक्टर को आज यहां अपाइटमेंट हमने भी है डॉक्टर अमित नारं है कि बच्चे हैं और बहुत इंटेलिजेंट और महुत समयधार डॉक्टर हैं आज दिल बहुत ही प्रसंद हो रहा है क्योंकि आज काफी समय बात आज पंजाबी सभास्तवाल में वो रॉनोंत देखने को लग रही है जो सद 2009 में मैंने अपने हाथों से की थी आज हमारे अमित नारंग जी जो अर्थों के डाक्टर हैं उनको बिठाया है डेल्सी सेंटर भी आज चलू हुआ है और एक आईश्यू को पहले चली रहा था उसके साथ आज एक और आश्यों का उद्गाटन हुआ है जिसमें हमारे डेल्सी सेंटर का उद्गाटन हमारे भाई भीम संजी अनंद भाई आईश्यू का हमारे विजे निर्मोई जी ने किया है बहुत ही खुशी की बात है कि आप दुबारा पंजाबी सभाहस्टाल उसी बुलंदियों पे जाने के असार लग रहे हैं ये सारा क् किमेट्री जो है उनको जाता है अब तक के लिए इतना है कुछ नहीं जानकारियों के साथ फिर आजिर होंगे तब तक के लिए नमस्कार